नमसकार दोस्तो एक मैं पिन्यो कुमार आप लोगों के लिए सबसे बहत्रीन ट्विक लेकर आयो हूं माउस को आज की वीडियो में जानेंगे माउस क्या है.. hetio का टैप क्या है.. और माउस का function क्या है और structure क्या मतलब माउच से समरंधित पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली तो आप इस वीडियो में बने रहे आगे बात करते तो जैसे कि पिछले क्लास में आपको बताये थे इन्पु डिवाइस और उसके कुछ एक्जाम्बल्स बताये थे तो आज क्या करेंगे उस इन्पु डिवाइस का पहला एक्जाम्पल पर क्या करेंगे पूरी बात करेंगे तो जो हमारा पहला एक्जाम्पल था जी माउस था तो लोग वैसे सभी जानते कि माउस हमारा क्या है जी इन्पु डिवाइस है हम लोग सभी जानते हैं, है ना, और इससे समान दी पूरी पूरी क्या करेंगे, जयानकारी आज जानेगे तो देखें सबसे पहले आपको mouse का definition आपके सामने क्या किये है, present केए है एक छोटा सा प्यारा सा डिफिनेशन आपके सामने डाला हूँ ठीक है ना तो आईए समझते हैं करा माउस जी एन इन्पू डिवाइस करा इट इज यूज टू सलेक्ट एन्य अबजेक्ट इट इज नोन आज क्या जी पॉइंटिंटिंग डिवाइस मतलब हमारा माउस है जो क्या है जी इन्पू डिवाइस हम लोग सभी जानते हैं इसका यूज क्या करते हैं किसी भी अबजेक्ट को क्या करने के लिए सलेक्ट करने के लिए क्या करते हैं इसका यूज हम करते हैं ठीक है ना और इसको क्या एक other नाम से भी जानते हैं किस नाम से जी pointing device के नाम से भी जानते हैं मतलब mouse का दूसरा नाम pointing device भी कह सकते हैं ठीक है ना चलिए अब बात करेंगे types of mouse mouse कितने परकार के होती हैं ठीक है ना according to connection क्या जी according to connection connection के अधार पे mouse कितने types होते हैं तो आज़े देखिए बात करते हैं पहला है जी PS2 mouse मतलब PS का मतलब क्या होता है personal system मतलब जो पहला है वो क्या है हमारा PS2 mouse है PS का standard होता है personal system मतलब PS2 mouse है ये personal है इसका जो position होता हो क्या होता प्रस्टनल जगा पर होता चीख ना आएज बात करेंगा आगे पहला है दूसरा क्या है USB mouse मतलब क्या जी Universal Serial Bus मतलब USB का सिनर्फ क्या होता Universal Serial Bus और थाड नमर क्या है जी Bluetooth mouse और क्या जी Wireless mouse तो देखिए हमारा image आपको दिखाई पड़ा रहा है देखिए पहला है PH2 mouse USB mouse और क्या है जी Wireless mouse या Bluetooth कह सकते है तो देखिए PH2 mouse का होता था उसका क्या होता था उसका जो connection होता था उसका जो add point होता था वो क्या होता सरकील होता गोल होता था क्या होता था जी गोल होता था और उसमें काफी छोटे छोटे क्या होते थे पीन्स होते थे ठीक है ना क्या होते थे चोटे चोटे 500 से ते उसमें क्या करते थे हम इसका fix position पे क्या करते थे add करते थे मतलब कि जो हमारा ps2 mouse का है वो हमारा उसका अस्थान fix था ठिक ना जैसे कि देखिए हमारा यहां यह हमारा माने कि यह हमारा cpu का क्या है जी cpu का position है इसमें देख रहेंगी दो icon देख रहें mouse और keyboard तो दिखाई पढ़ रहा इसमें इसमें हमारा क्या जी mouse add होगा अगर इसमें add करेंगे तो हमारा mouse बर्क नहीं करेगा क्योंकि यह personal काम करता है मतलब इसका जगह इसका position क्या रहता है प्रस्नल रहता है ठीक है ना और उसका जो connection होता था क्या होता था उसका गुलाकार होता था और छोटे टो क्या होते थे बहुत सारे नेक्स्ट हमारा है USB mouse देखिए हमारा इस तरह से क्या होता है वो दिखाई पढ़ रहा है क्या है यूएस्ब माउस इसका होगा वह यूएस्ब के माधियम से होगा और दोनों इसका फाइदा क्या है यूएस्ब को आप कहीं भी कनेक्ट कर सकते हैं कोई भी यूएस्ब हैब में आप कनेक्ट कर सकते हैं कोई प्रोगलम नहीं होगा पर जो पियस्टू माउस था उसमें क्या जी उसका फिक्स जगह था अगर वाइद अधर जगह आप आइड करते हैं तो वर्क नहीं करता ठी हमारा है wireless mouse है ना और क्या बुलूत माउट मतलब कि इस mouse में हमारा किसी तरह का वाएर का यूज नहीं किया गया है गया है जिक है ना इसके लिए इक पोर्ट का यूज किया जाता है देखें सामने बगल में देख रहे हैं चोटा सा पोर्ट है यह पोर्ट क्या होते हैं अपने सीप्यू में क्या करते थे सीप्यू के यूएस भी हम में कुछ सी में क्या करते हैं कनेक्ट करते हैं और हमारे माउस को कहीं बी है ना कुछ range के माध हम से क्या का उसको हम operate करते थे इसमें क्या जी आप इसको mouse के यूज करने के लिए इसमें आप battery का यूज किया जाता है ठीक है ना यह हमारा क्या जी mouse का अलग अलग क्या हुआ जी types किसके connection के अधार हुआ और अभी जान लिजे कि हम लोग यूज करें mouse उस mouse को क्या कहेंगे जी तो उसको कहेंग अपटिकल माऊस क्या बोलेगे जी इह हो गया Structure के नुसार क्या हो मतलब Indie स्थे के नुसार होते हैं वह क्या होते एक बटन स्वालीब भाश पहले फिर दो बटन वाले आएं पिर तीन बटन वालेे और है मतलब क्या हो गया क्या जी, a structure of mouse हो गया, ठीक है न, तो उससे हमको जनकारी, उससे, है न, थ्वासा जनकारी लेना है, उसके बारे हम डिटेल हमको पढ़ना नहीं है, ठीक है न, में हमारा point ए था है, मैं इसके बारे हम क्या कर दिया, बात कर लिया, तो यहां लिए छोटा साहिब देखिए, होता है, और PS2 का interface, ऐसा होता है, है न, USB का interface, ऐसा होता है, और PS2 का interface, ऐसा होता है, ठीक है न, आगे बात करते हैं, हमरा, next है function of mouse, function of mouse, mouse को हम किस-किस तरह से यूज कर सकते हैं, उसके बारे में का करेंगे, बात करें, पहला है जी, हमारा single click, दूसरा है जी, right click, next है जी, double click, और next क्या है जी, ड्राइख एंड, द्रॉफ मतलब ये mouse किस-किस तरह से हम यूज कर सकते हैं, उसके बारे में क्या-क्या, यहां बतायागिए जिसे कोई-बी करते हैं, single click करते हैं, डबल किलिक करते हैं, और क्या जी, right click करते हैं, और क्या, कोई भी चिश्को ड्रैग औ क्ट्राइट जेखे, ये सब क्या काम करें, मतलब माउस को morning, चार तरीके से क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं, तो इस तरह से हम माउस से क्या कर सकते हैं, यूज, हम कर सकते Kung-घी आप माउ।्ट फुली다 करते होंगे में Kalup सिंडल को बैंग करते हो में काहिक कहीं आपको डबल कई करने के कि जरत पर आथा और कहीं का जी कोई भी औीजट को सालकु सालेक्ट करने की लिए या कोई आपके एक जगह हुआ है इस माज़व कुम क्या बोलेंगे और टिकल ओक्स बोलेंगे यहाँ झी घॉमारे जब माउस उसमें क्या होता है लेफ बटन होते हैं जी राइड बटन होते हैं जी सेंटर बटन होते हैं जी और क्या जी अस सेंटर बटन बोलिये या तो क्या बोलिये देखें है ना सेंटर बटन बोलिये या तो क्या बोलिये जी अस्कॉरल भील बोलिये तो जैसे देख रहेंगे जी हमारा यह हमारा क्या जी लेफ बटन है यह हमारा क्या जी राइट बटन है जी यह हमारा क्या जी अ कीज़ है स्कॉर्यल भील होता है ठीके न क्यों ठीके ना तो यह हमारा माउस क्या है जी अस्ट्रिक्चर है क्या जी माउस क्या है आप देखिएगा आपके माउस सेटिंग जब पढ़िएगा तो आपको कुछ अलग भी setting की करने की जरुवत पड़ेगा तो वो अलग आप modify कीजिएगा वो तो अलग चीज है ठीक है न बट यह हमारा क्या है सही हमारा है ठीक न यह क्या है left click sorry left button left button left button को जो हम click करते हूं तो क्या कहते है left click करेंगे तो right button बोलेगे ठीक है न और क्या करेंगे लेप्ट को double बार click करेंगे तो क्या करेंगे double click बोलेगे left का यूज नहीं करना क्यूंकि हम लोग बास starting में left की यूज करते हैं पर बाद में क्या करा हम left का यूज नहीं करेंगे केबल केबल क्या जी हम click बोलेगे single click double click single click double click समझ रहें बात को ते कि कलास हमारा यही था ठीक है न आगे मैं कीबोड का भी वीडियो इसी तरह लाओंगा ठीक है तो आज का वीडियो यहीं तक मिलते हैं कोई next वीडियो में अगर कोई वी इससे program होता है तो आप comment box में comment करना न भूलें चलिए मिलते हैं next वीडियो में